नमस्कार न्यूज वर्ल्ड इंडिया देखरें आप मैं हूँ आपके साथ सुमन पार और रुडाजल परदेश में भारत चीन के सैनिकों के बीच हुई जड़ब को लेकर संसत के दोनों सदनों में विपक्ष का हंगामा जारी है और इसी बीच रक्षा मंतरी राजनाथ सिंग ने भी लोगसभा में समुद्धे पर जवाब दिया उन्होंने बताया कि भारतिय सेना ने चीन का बहादुरी से जवाब दिया भारतिय सैनिकों ने चीनी सैनिकों को उनकी पोस्ट पर वापस भीजा इस दोरान भारतिय सेना के किसी भी जवान का ना तो निधन हुआ और ना ही कोई गंफीर जखमी है रक्षा मंत्री राजनाथ सिंग ने कहा कि इस सदन को अरुनाचल में त्वांग में हुई घटना के बारे में अफगत कराना चाहता हूँ दिसंबर 2022 को पी एले जवान ने यथा स्थिती को बदलने की कोशिश की हमारी सेना ने द्रणता से इसका सामना किया और इस दोरान ही हाता पाई भी हुई भारतिय सेना ने चीनी सैनिकों को अतिकर्मन करने से रूका और उन्हें उनकी पोस्ट में वापस भेज दिया और इस दोरान ही हमारी सेना ने किसी जवान की ना तो मौत हुई है और ना ही कोई जखमी खायल है और इसके साथ ही इतना ही नहीं भारतिय सेना के कमांडर ने चीनी पक्ष के साथ इस मुद्दे पर फ्लैग मीटिंग की और चीनी पक्ष को ऐसी कारवाई ना करने के लिए कहा गया है इससे पहले कॉंग्रेस आर्जडी त्रुन्मल कॉंग्रेस आप समेत तमाम विपक्षी पार्टियों ने राज्य सभा और लोग सभा में इस मुद्दे पर तुरंत चर्चा की मांग को लेकर नोटिस भी दिया और उधर पीम ने भी कैबिनेट बैठक बुलाई है सरकार की नई पेंशन योजना के खिलाफ अब करमचारी एकजुट होकर विरोध में उतर आए हैं और इसी सिल्सिले में आज पुरानी पेंशन ववस्था को बहाल करने की मांग को लेकर करमचारियों के सयुक्त मोर्चा ने जिले के ही देवाल ब्लोक में एक बड़ी बैठ कर आंदोलन की रणनीती बनाई है बैठक में करमचारियों का कहना था कि सरकार ने नई पेंशन योजना को लागू किया है जो 60 साल की सेवा देने के बाद करमचारी अपने को ठगा सा महसूस कर रहे है और कहना है कि अगर सरकार को नई पेंशन योजना इतनी ही अच्छी ल ये 18 दिसंबर को जिले के केंद्र करन परियाग में ही बड़ा अंदोलन करने का निर्णय लिया गया और जानकारी दी गई कि इस दिन अंदोलन में परवेश जो परदेश भरी से पुरानी पेंशन बहाली सहीवत करमचारी मोर्चा के पदतिगारियों और सदस्य भारी संख णषिया में जूठेंगे कर चैनल को इजनिट इनल साफ जूड़े होंता धन्यवाद करना चाहें आज हमार साथ राच के प्रात्य कुल्यक्षक च्थाय। मातविक शिक्षक्संग देवाल, जून्यर शिक्षक्संग देवाल, के साथ हमारे सब बंद्भाग के लोग, पी ड़ुडी के लोग हैं, ब्लॉक के लोग हैं, सबी अध्यक्ष वगरे सब हम से जुड़े हमने सबको अवगत कराया वही पुरानी पैंशन बहुत जरूरी है जैसे हमारा जारकण में, च्छतिसगड में, राजस्तान वगरा में, चारपांस दाज़ों में पुरानी पेंशन बहाल लागू हो गई है, जैसे हिमानचल में भी होने वाली है, अभी मानने मुख्यमंत्री जी हिमानचल के जो निर्वाचित हुए हैं, उनके बयान आये थी क पहली कैबिनेट में, जिस दिन हम सपत गरान लेंगे, पहली कैबिनेट में हम पुरानी पेंशन बहाल को लागू कर देंगे, पूरे उत्रा खंड़ नहीं, पूरे ही देश में, अरुलान से लेके गुजरात और कश्मिर से लेकर, कन्यकुमार तक सब लोग सरकारी करम चार के तहट उस टाम पे जो बीजेपी की सरकारा अटल पे अरिवाजपी मानने अटल पे अरिवाजपी जो प्रदानमति देश के थे उनके कहने पे उसका लागू हो गई, बरतवान समय में हम OPS की मांग करते हैं, और NPS अगर इतनी ही अच्छिया, तो सांसाथ हो गया, बिदा करके कंसोला गाउन निवासी सुरज विस्ट का पार्थिक शरी सुमवार को ही उनके प्रतक गाउ कंसोला पहुंचा, जहां पर समस्त गाउन वासी और भारी संख्या में छेतर वासियों ने पहुचकर भारत माता की जय और शहीद सुरज अमर रहे के नारों के साथ ही विगत शुगरवार को ही कंसोला गाउं के 20 गड़वाल राइफल में तैनात सुरज विस्ट की पंजाब के भठिंडा में घातक कमांडो ट्रेनिंग के दोरान आकस्मिक मौत को हो गई थी और जिससे संपुन गाउं और छेतर में शोक की लहर चा गई आज आपको बतादे कि इसको लेकर सूरज विस्ट का पार्थिव शरीर उनके गाउं के 16 पहुंचा और वहां पर उपस्तित संपुन ग्राम वास्तियों जनपरती निदियों और छेतर के लोगों ने सूरज विस्ट अमर रहे और भारत माता के जैके नारे के साथ ही उनके पार्थिव शरीर को गाड़ी से बाहर निकाल कर आर्मी द्वारा अंतिम दर्शन के लिए उनके घर ले गए जहां पर उनकी माता श्रीमती पुष्पा देवी ने अपने पुत्र के शव को देखकर बेहोश हो गई जिन्हें किसी तरह परिजनों द्वारा होश में लाया ग जहां पर 20 गड़वाल ने नहीं वहां पर मेजर सुरेश की अगवाई में गड़वाल स्काउंट जोशी मट के 15 जवानों द्वारा सैनिक सम्मान के साथ रीत चढ़ा कर ही अंतिम सलामी के साथ विदाई दी गई इस मौके पर भूतपूर्व सैनिक और जनपरति निधियों ने भी पुश्पग उछड़ा कर ही अंतिम सलामी दी और वहीं मुखगनी उनके बड़े भाई पंकशवारा दी गई इस अवसर पर ब्लॉग परमुख सहित भारी संख्या में कई गर्मान ने व्यक्ति वुपस्थित रहे हमारे छेत्र का एक 25 वर्सिय युवा सुरत सिंग की सही दोने की खबर मिली जिससे हमें बहुत बड़ा आगात पहुचा हुआ है और मैं सोक संतत परिवार को समय देना व्यक्त करता हूँ और इस वर्सिय युवा का सहीद होना यह हमारे बहुत बड़े दुख की बात है लेकिन एक तरफ से बड़े गौरव का विस्वई भी है हमारे छेत्र के लिए क्योंकि सेना में अपने प्राणों की आहोती देना बलिदान देना यह गौरव की बात भी होती है पंतनगर गोविंद बलव पंत युनिवर्सिटी में बड़ी संख्या में इकठे चात्र चात्राओं ने युनिवर्सिटी अस्पताल के आरोपी डॉक्टर की गिरफतारी की मांग को लेकर अस्पताल गेट के बहार धर्णा परदशन दिया वही धर्णा दे रहे चात्र चात्राओं का आरोप है कि युनिवर्सिटी परशासन बीते सात दिनों से लगातार पेडित चात्रा को न्याय दिलाने की बजाए आरोपी डॉक्टर को बचाने में लगी हुई है इधर मामले को लेकर राजेपाल के पंधनगर आने के ठीक पहले चात्र चात्राओं द्वारा धर्णे पर बैठने से युनिवर्सिटी परशासन और पुलिस परशासन में हड़कंप मच गया है वहीं धर्ने पर बैठे चात्र चात्राओं को समझाने बुजाने की युनिवर्सिटी परशासन सुरक्षा विभाग और पुलिस परशासन की ओर से लगातार कोशिश की जारी है वहीं SSP मंजू नाथ टीसी ने भरपूर परियास किया है लेकिन आकरोशित चात्र आरोपी डॉक्टर की गिरफतारी किये बिना धर्ना स्थल से नहीं उठने की बाद पर अड़े हुए है इदर परदेशन कारी चात्र चात्राओं का आरोप है कि इलेक्ट्रोनिक और कम्निकेशन इंजिनियर पोर्थ एयर की चात्रा नहीं बीते पांच दिसंबर को पंथ नगर यूनिवरसिटी अस्पताल के डॉक्टर पर छेड चाड अभरतता और योन शोशन का आरोप लगात सही आरोपी डॉक्टर का बचाव करते हुए उसे क्रिशी विज्ञान केंदर जोली कोट अटैज कर दिया है वहीं पेड़ित चात्रा की बार बार आरोपी को दंडित किये जानी की मांग के बावजूद यूनिवरसिटी परशासन लगातार बामले को रफा दफा करने में लगा हुआ था जिससे आकरोशित चात्र चात्राओं ने आज सुभा इन नौ बचे यूनिवरसिटी अस्पताल गेट के बाहर बड़ी संख्या में इकठे होकर अनिश्चित कालिन धर्ना परदर्शन शुरू कर दिया परदर्शन कारी चात्र चात्राओं को शान्त करने के लिए यूनिवरसिटी परिशासन और पुलिस परिशासन ने भरपूर पर्यास किये परंतु आकरोशित परदर्शन कारी आरोपी डॉक्टर की गिरफ्तारी की मांग पर अडे हुए पुलिस विभाग को जैसे ही संग्यान में आया ततकाल हमने कल शाम को ही इसका जैसे ही संग्यान में आया हमने लेडी ऑफिसर को बेजा था हमारे most efficient लेडी ऑफिसर है हमारा अनुशा है अनुशा वहाँ पे गई थी पीडिता को काउंसिलिंग किया पीडिता के साथ 376-2-E 376-2-F 304-504 में दज कर दिया था और उसके तुरंत बाद आज दो प्रकार की कारवाई चल रही थी ला आज सुबह से एक तरफ हमारे आई वो जो सीनियर इंस्पेक्टर मंजु पांडे है लगातार लगी हुई है उसके अलवा दूसरी तरफ हमारे कम से कम 4-5 टीम तो उसके साथ देने के लमाज यहां आए हैं उसके साथ आठ दिन पहले यहीं इसी उनिवर्स्टी फास्पिटल पीछे देख रहोंगे यहीं पर उसके साथ गलत काम किया गलत काम भी किया प्रॉपर अटेम्ट टू रेप था यह जो साथ यहां पर बिल्कुल यह रेप है म उसका साथ लड़की का साथ देने के हम लोग यहां बैटे अपना पेपर छोड़के हम सब के पेपर हैं सब अपना पेपर छोड़के यहां बैठे रहे हैं कि बस हमें जस्टिस चाहिए प्रदेश के किशी मंतरी गणेश जोशी ने किशी और उद्यान विभाग के अधिकारियों के साथ रायवाला के गोहरी माफी स्थित अधियान विभाग के आलू फार्म और फूलों की खेती का निरेक्शन किया इस दोरान मंतरी गणेश जोशी ने बताया कि हमारा राज्य प्रेटन बर्देश है और इसलिए हमारी सरकार होट्री कल्चर टुरिरिजम पर ही काम करने जा रही है और गंगा के पास विभाग की खाली भूमी को फल सबजी उतपात के लिए भी और साथ ही क्रिशी प्रेट इसलिए उनके साथ मिलकर योजना बनाए सौंग और गंगा नदी में बही विभाग की भूमी को राजस्व विभाग के साथ मिलकर पुर्ण क्रिशी योग्य बनाने के लिए कारे करने को कहा है क्यूंकि उन्होंने यह बिदेश में इसको लेकर ही बढ़ावा दिया जा रह हैं राजयपाल और कुलादी पती वोबिंद बलब पंत क्रिशी और पुद्योगे के विश्व विग्याले लेटिन जनरल गुर्मीत सिंग नहीं अनेक्सी भवन पंतनगर पहुचकर युनिवरसिटी के सभी देंस में ही युनिवरसिटी से संचालित कारे और गतिविधिय के संबंद में विस्तार से जानकारी ली और महत्पूर्ण दिशा निर्देश दिये राजयपाल ने सभी दिन्स को ही निर्देशित करते हुए कहा कि विश्व विग्याले के शोंद अनुसंधान और ग्यान का लाब सभी किसानों को मिले अंतिन छोर पर बैठे किसान विश पर विशिष ध्यान दिया जाए पुलिस में बड़ी कारवाई की है दरसल लीज के द्वारा चार वांटियों को ही गिरफतार कर जेल भीच दिया गया है वरिष्ट पुलिस अधिक्षक उर्दम सिंग नगर महोदे के ही अदेश अनुसार अधियान वांचित वांटियों की गिरफतारी के तहत थाना गिच्छा पुलिस द्वारा चार वांटि दिनेश कुमार पुत्र महेश पाल वाड नंबर 17 थारा किच्छा गुर्णाम सिंग पुत्र करनेल सिंग और सोहन सिंग पुत्र जेत सिंग और अमर जेत सिंग पुत्र वच्चन सिंग निवासी गण भोरा धाम नजीमा बाथ थाना गिच्छा संबंदित धारा साथ आपकारी अधिनियम में गिरफतार किया गया है रिशिकेश बदरीनाथ रास्ट्रिय राजमार्ग 58 पर देव परियाग तोता घाटी के समीप एक कार अन्यंत्रित होकर सड़क से ही 300 फीट नीचे जाकर गिर पड़ी को बता दे कि हाथसे की सूचना मिलने पर ही मौके पर पहुंची देव परियाग पुलिस और SDRF के जवानों ने रेस्क्यो अभ्यान चलाया वही हाथसे के दुरान चालक गाड़ी से छिटक कर ही खाई में गिर गया जिस वजह से चालक की मौत हो गई हाथसे के बाद मौके पर मौझूद लोग भी हैरान रहे दरसल गाड़ी को सडक से नीचे अठकी रही लेकिन चालक गाड़ी की विंडो स्क्रीन तोड़ खाई में ही गिर गया और मिर तक दहरादूर निवासी बताया जा रहा है घटना सुभा करीब साथ बजे की बताई जा रहे है GST की कारवाई से वैपारी वर्ग में नाराजगी देखी जा रही है लगातार हो रही GST की कारवाई से गुसाई वैपारी वर्ग सडकों पर उतर आए है और GST की छापा मार कारवाई के विरोध में ही वेपारियों ने विरोध पर देशन करते वे सरकार से कारवाई को बंद करने की मांग उठाई है बता दे आपको कि इस समय उतरपरदेश में GST की कारवाई हो रही है GST की इस कारवाई से वेपारी वर्ग में डर का महौल पैदा हो गया है GST का नाम सुनकर अब वेपारी वर्ग अपनी प्रिस्ठान बंद करने को मजबूर है और वहीं सोंबार को ही संभल सदर में GST की कारवाई के खिलाफ वेपारी वर्ग सड़क पर उतर आया उतर परदेश उदियोग वेपार परतिरिदी मंडल के अध्यक्ष नरेंद्र अग्रवाल के नत्त में ही वेपारियोग ने सदर SGM कारेले पर विरोध परदेशन किया और GST की कारवाई के खिलाफ वेपारियों ने जम कर नारे बाजी की वेपारियों ने सरकार को चेतावनी भी दी है अगर GST विभाग के अधिकारियां द्वारा छापे मारी बंद नहीं की गई तो देश वियापी आंदोलन किया जाएगा सड़क पर उतर कर ही वेपारियों बर्ग विरोध परदेशन करेगा वेपारियों ने प्रधान मंत्री, UPC, CM और देश के वित मंत्री को संबोधित ग्यापन SDM को सौप कर GST की कारवाई बंद करने की मांग उठाई है परदेशन करने का कारण बेपार जोग यह है, कि पूरी प्रधीश वर में GST की नाम पर बेपार्यों को अद्पिणन किया जा रहा है बेपारी बर्ग ने कभी भी टेक्स देने को मना नहीं किया सरकार की हमिशा से एक नीती रही है कि एक धेस, एक कानून और एक टेक्स उसके नाम पर आज बैपारीयों से हर तरिकी के टेक्स कानून द्वारा वसूत की जा रहे हैं हम टेक्स देने को मनने नहीं करते हैं एक महीने चाहता है कि एक साफ्ट नियुमाण कराय जाए इस से हर बेपारी का बावड डेटा हो और उसमें उसके टेक्स की हाऊस टेक्स, ब्रकर टेक्स, इनकम्न को आयकर सब चीजों सारे चीजों को टेक्स करते हैं व्यापारियों के जाओ, उनसे प्रश्टा चार करो, उनका पाईशा चीनो, और उनमें जरासी विजात कमी कोई पाई जाये तो उससे उस्प्यूलित करो, ये सब बंद होना चाहिए, अगर ये बंद नहीं होगा, तो सारे व्यापारी सलक पर उतर आएंगे, हम लोग अंदो खार रहा है डीस्टे की कारभाय को लेकर कमा पतबूड सब्सक्राइबाएं करना है इस नोटी आक्रप लिए 57 एल्रियन सब्सक्राइब hinge समय रे गारषिक वर्फन कारेंगे करते हैं खिक दल्फ मार्पछा माइं खाला ह। सब्सक्राइब करें गृषिए नहीं करें और आज भी बैपारियों के साथ जो हमें परसां किया यह लेगए लेगन लेगाता जी परदीप आप हमरसत बने रही है आगे भी आपसे अपडेट लेंगे तो संबल से खबर है जहां पर वैपारियों का आक्रोश नज़र आ रहा है जानकारी है कि जी एस्टी की कारवाई के विरोध में वैपारी लगातार परदेशन कर रहे हैं संबल में तेज रफ़तार बाइकों का कहर देखने को मिला है दरसल बाइकों की आमने सामने की भिडल्द में चार लोग घायल हो गए हैं हाथसे के बाद गंभीर हालत में दो लोगों को हायर सेंटर ग्रैफर किया गया है मौके पर पहुंची पुलिस ने घायलों को सरकारी अस्पताल में भरती कराया है संबल सदर कोतवाली छेतर के चंदोसी मार्ग पर मौजूद ग्राम हवानी पूर के पास का ये पूरा मामला बताया जा रहा है जहां पर तेज रफ्तार बाइकों का साफ तोर पर कहर देखने को मिला है लगातार हमारे साथ परदीप मिश्रा बने में है परदीप तेज रफ्तार का कहर देखने को मिला और बताया ये भी जा रहा है कि बाइकों का आपस में भिरंत भी हुआ है पूरा मामला क्या विस्तार से बटाईए परदीप तेज रफ्तार के लगातार जारी है तोहरा भी पड़ रहा है लेकिन लोग गल्दवाजी इतनी है कि लोग प्रीज बहान लेकर चलती है इसमें आमना सामने ब्लंद हो जाती है ब्लंद में चाल लोग भायल होती है जिनना पुलिस को सुझा मिलती है लेकिन लगातार यह है कि लगातार लोग भायल होती लोग जोने के लिए और अहम जानकारी देने के लिए लगसर के हरे रामा हरे किष्णा मंदिर वाली गली में आज एक अधिर व्यक्ति का शोव मिलने से छेतर में हरकम पमच गया है मामले की सूचना लगसर पुलिस को दी गई और पुलिस ने मौके पर पहुँच कर शोव को कबजे में ले लिया है बता दे आपको कि मिर्तक के लगसर निवासी विनोद कुमार की दुकान पर काम करता था विनोद कुमार का खाली बारदाने का ही वेपार है और दुकान मालिक विनोद कुमार का कहना है कि मिर्तक मेरे पास पिछले पांच सालों से काम कर रहा था ये चोकीदारी का काम करता था मैं बीती शाम 7 बजे दुकान बंद करके करने के बाद ही घर चला गया तब आज सुभा आकर देखा तब मुझे मुकेश कुमार का शव मिला मेरी दुकान के गल्ले में 40,000 के आसपास की नगदी थी जो गायब मिली करीब 6 महीने पहले भी इसके उपर हमला हुआ था जिसका मुकदमा कोट में विचारधीन है मैंने आवाज मारी आवाज भाणने वाजी बॉला ली तो मैंने सर्टरू ठागे देखा तो यह तो यह तो यह तो अपने दुकान पर है तो अपने दुकान में एक्षाप इदान केस नगदा था जो किछले पासात वर्थ उसर्ट यहां कहां कर रहा है उसकी मुत्य हुई भी थी और शटर खुला हुआ था अलमारी तूटी हुई है इस ख़बर पर हमारे साथ लगसर से हमारे सहयोगी परवीण सहनी हमारे साथ जुड़ चुके हैं परवीण दुकान दार ने हथ्या का आरोप लगाया पूरा मामला क्या है? विस्तार से नतरी है कि जो मिनुद कुमार दुखनदार है वो आई दिन दिन के अपने दुखान बंद करते लागाता तो उसके दुखान में रहता था रोगे पर सौता भी था लेकिन देर रात को जैसे अपने दुकान विनौत कुमार बढ़ागर चामगो गए और सुभे जैसे वो आठ बजेकर अपने सुपह है तो उन्हें देखा कि जो उनका नोकर वो गेस्टर खुलावा था दुकान का और उसको आवाज लगा तो उसको देखा कि यह तो डैड़ ह लेकिन जो मेडिकल रिपोर्टर उसके आने के बाद ही हत्या की गई या कोई किसी और विजे से इसकी मौत हुई है अपरविंट, दुकान के मालिक ने ये भी आरोप लगाया है कि पहले भी ऐसे हमला करने की कोशिश की गई है बिल्कुल बताना चाहूँगा कि लगबग चार महा पहले की घटना है जो दुकनदार है उनका औरोप था कि जो उनका नोकर था वो दुकान पर रहता था और किसी अध्याद वक्ति दोरा उसके उपर भी पहले भी जान लेवा हमला किया गया था इससे साथ प्रतित यह तो हो अगर पुलिस समय रहते उस प्रतना पत्र पर चान बीन करती तो कहें ना कहें जो आज इसकी जो हत्या हुई है इसको तो कहना बचा आ जासकता है जिए सुमार शुक्रिया आपका मैरे से जुनने के लिए और हम जानकारी देने के लिए सहारनपुर के रामपुर मनिहारन में एक कार अचानक आग लग गई है जिसमें स्टेट हाईवे पर चलती कार में अचानक भीशन आग लग गई सुचरा मिलता ही मौके पर पहुंची पुलिस ने मामले की जाश चुरू कर दिया है फिलाल कार सावार सभी लोग शुरुक्षित बताये जा रहे हैं फायर बिर्गेट की गारी ने मौके पर पहुंचकर आग पर काबू पा लिया है गनीमत ये रही कि कोई बड़ा हाथसा नहीं हुआ कि हाईवे पर ही ये भीशन हाथसा हुआ बता दे आपको कि स्थानिये लोग वहाँ पर पहुंचे जिसके बाद सूचना जोने दमकल अधिकारी को दी गई और मौके पर पहुंची दमकल अधिकारियों ने आग पर फिलाल काबू पा लिया है फिलाल इस बुलेटिन में इतना ही खबरों का सिलसिला लगातार जारी है आप देखते रहिए न्यूजवर्ल इंडिया